तो चलिए C Language के अंतर्गत अब हम जानने वाले हैं आईडी। सी की आईडी के बारे में हम देखेंगे। अब C Language की आईडी का मतलब होता है, C Language तो आपको पता है, आईडी का मतलब जानते हैं। तो आईडी मतलब होता है देखिए इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। तो यहाँ पे इंटीग्रेटेड मतलब होता है, हम एक एक शब्द को तोड़ लेते हैं, जुड़ा हुआ। डेवलपमेंट मतलब जैसे हम प्रोग्राम को डेवलप करते हैं, विकास बोल सकते हैं। और एनवायरनमेंट मतलब होता है वातावरण। तो आप सिंपल समझ सकते हैं इसको, अगर हम मीनिंगफुल रूप में लाएं तो ऐसा एनवायरनमेंट या हम बोल सकते हैं ऐसा वातावरण, मतलब programming language की दृष्टि से देखें तो ऐसा एनवायरनमेंट जहां पे प्रोग्राम डेवलप करने के लिए सारे फीचर्स अवेलेबल होते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे, आईडीई बोलेंगे। तो हम सिंपल अगर बोलें तो यहाँ पे देखिए मैं एक आईडीई आपको दिखाता हूँ। देखिए ये हम C Language यहाँ पे ये इसको बोलते हैं Turbo C++, ठीक है। हम इसमें इसके अंतर्गत भी कोडिंग करना देखेंगे और इसके अलावा बहुत सारी जो प्रोग्राम मतलब जैसे कोड जो आता है, कोड ब्लॉक आता है या फिर Dev C++ आता है, ये सब जो है इसके आईडीई माने जाते हैं। मतलब C Language के प्रोग्राम को अगर डेवलप करना है तो हमको किसी न किसी आईडीई की ज़रूरत पड़ती है। तो आईडीई आप देख सकते हैं, जैसे हम यहाँ प्रोग्राम बना रहा है तो प्रोग्राम बनाने के लिए हमको देखिए मेनू बार है, उसके बाद आप देख सकते हैं कोडिंग एरिया है, मैसेज विंडो है, ठीक है, स्टेटस बार है। तो ये सभी चीज़ें हमको यहाँ पे देखने को मिलती हैं, कहाँ पे, जो इस विंडो में। तो इसी विंडो को यहाँ पे बोला जाता है आईडीई। तो हम समझ सकते हैं यहाँ पे आईडीई का मतलब होता है ऐसा एनवायरनमेंट जहाँ पे प्रोग्राम डेवलप करने के लिए सारे फीचर्स अवेलेबल होते हैं, उसे आईडीई बोलते हैं, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, या फिर समाकलित विकसित वातावरण इसको बोला जाता है हिंदी में। तो यहाँ देखिए जब आपका आईडी की बात करते हैं तो आईडी होती कौन कौन सी है, तो देखिए यहाँ पे Turbo C++ हम देखेंगे, Dev C++, code block, Visual Basic जो विजुअल स्टूडियो कोड है, नेटबीन्स है, कोड लाइट है, सबलाइम टेक्स्ट है, ब्रैकेट है, VIM editor है, नोटपैड प्लस प्लस है। तो ये सभी यहाँ पे हम देख सकते हैं, इनमें जो है सी के प्रोग्राम को लिखा जा सकता है। पर हम यहाँ पे सिर्फ Turbo C++ और Dev C++ इनको इंस्टॉल करना देखेंगे और इन्हीं में हम कोडिंग करना देखेंगे। आप कोड ब्लॉक में भी कोडिंग कर सकते हैं, विजुअल स्टूडियो कोड में भी कर सकते हैं और अन्य टेक्स्ट एडिटर में भी जो है C Language के प्रोग्राम को आप लिखकर कंपाइल कर सकते हो और रन भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे सी की ID turbo turbo C plus plus के बारे में। तो Turbo C++ को तो हम विस्तार से जानेंगे, पहले हम इंस्टॉल करना देख लें। पहले इसकी कुछ चीज़ें देख लीजिए। यहाँ पे इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट में जो एलिमेंट होते हैं वो होते हैं मेनू बार, कोड विंडो होती है, मैसेज विंडो होती है, स्टेटस बार होते हैं। तो मेनू बार क्या करते हैं, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस होते हैं जो कि कोड में हेल्प करने का काम करते हैं, कंपाइल करना, न्यू प्रोजेक्ट बनाना, ओपन करना, रन करना, ये सारी चीज़ें काम करने का जो दायित्व रहता है वो मेनू बार का रहता है। उसके बाद जो कोड विंडो होती है, कोड विंडो में हम जो मुख्य एरिया होता है जहाँ पे हम पूरे प्रोग्राम की जो कोडिंग है वो लिखते हैं, तो कोड विंडो ही हो गई।
जो मैसेज विंडो होती है वो इसमें एरर है, रनिंग की स्टेटस है, जो भी आउटपुट स्टेटस है वो यहाँ पे दिखाने का काम करती है मैसेज विंडो। और स्टेटस बार क्या करता है, स्टेटस बार जो होता है आ, कुछ बेसिक चीज़ें दिखाने का काम करता है, जैसे हेल्प है, मीनू, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा जब हम आ, दूसरी आईडी की बात करते हैं, कौन सी, Dev C प्लस प्लस की, तो यहाँ पे आपको एनवायरनमेंट देखिए यहाँ बात करते हैं। ये मैंने दो प्रकार की लैंग्वेज पढ़ाया था आपको, एक थर्ड जनरेशन की हाई लेवल लैंग्वेज हुआ करती थी और एक फोर्थ जनरेशन की हाई लेवल लैंग्वेज हुआ करती थी। तो जब Turbo C++ की बात करें तो ये थर्ड जनरेशन का है, क्योंकि यहाँ पे माउस की ज़रूरत नहीं है, कीबोर्ड की ज़रूरत ज़्यादा होती है, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात करें तो देखिए, हाँ, यहाँ भी कोडिंग के लिए माउस की ज़रूरत होती है, वो सॉरी यहाँ कीबोर्ड की, परंतु यहाँ हमको कुछ मीनू दे दिए गए हैं। जैसे देखिए मीनू ग्राफिक्स के रूप में दे दिए गए हैं, ये देखिए टूल बार दे दिया गया है, ये प्रोजेक्ट विंडो है, इसके बाद कंपाइलेशन विंडो आप देख सकते हैं, ये कोडिंग विंडो हो गई। तो ये Dev C++ आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इंस्टॉल करना देखेंगे, तो आपको मैं स्टेप्स यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए गूगल पर सबसे पहले आपको जाना है और Turbo C++ type करना है। जैसे ही यहाँ पर पहली लिंक आएगी डेवलपर इनसाइडर डॉट को, और इसको आपको क्लिक करना है, ये वाली जो लिंक है। उसके बाद आप जब जैसे क्लिक करोगे तो हाउ टू इंस्टॉल वाला स्टेप्स आएगा, जिसमें देखिए आपको ये डाउनलोड आता है, तो download turbo C++ आपको क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ नीचे आपको डाउनलोडिंग दिखाने लगेगी, और वो जाएगी कहाँ, वो जाएगी जिप फॉर्म में। जिप फॉर्म में डाउनलोड होगी, जिप मतलब कंप्रेस्ड फॉर्म, और वो जाएगी डाउनलोड वाले फोल्डर में। डाउनलोड वाले फोल्डर में जाएगी तो आपको उसको डबल क्लिक करके इंस्टॉल इंस्टॉल करना है। तो मैं यहाँ, चलिए मैं यहाँ करके दिखाता हूँ। हम स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पे क्या, गूगल क्रोम, और गूगल क्रोम स्टार्ट करने के बाद आप यहाँ टाइप करोगे Turbo C plus plus, Windows ten है, विंडोज़ जो भी है। तो नॉर्मली आप Turbo C plus plus download करके लिख सकते हैं। आपके कंप्यूटर में जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, जैसे देखिए विंडोज़ सेवन, एट, एट पॉइंट वन, टेन या इलेवन है, तो इनमें से किसी को भी ये सपोर्ट कर सकती है। बस कंडीशन है कि अगर टेन के नीचे है तो आपको डॉट नेट फ्रेमवर्क इसमें अलग से लगेगा। जैसे मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ, इसको क्लिक करने पे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको हाउ टू इंस्टॉल में आ रहा है डाउनलोड, इस पर आप क्लिक करोगे तो डाउनलोड नीचे आ जाएगा। अब हाउ टू डाउनलोड में देखिए नीचे स्टेप्स भी दी गई है आपको, यहाँ इस प्रकार से देखिए ये आएगा। अब रिक्वायरमेंट में बता देता हूँ, जैसे विंडोज़ टेन या एट पॉइंट वन एट है तो यहाँ पे डॉट नेट नहीं लगेगा, परंतु सेवन है और विस्टा एक्स पी है तो यहाँ पे डॉट नेट फोर पॉइंट फाइव जो है रिक्वायर्ड रहेगा। तो डॉट नेट अगर आपके में है ठीक है, नहीं तो आप विंडोज़ टेन, एट या इलेवन चला रहा है तो आपके में डॉट नेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए ये डाउनलोड हमारे पास में रखा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे आप देखिए यहाँ पे मेरे पास डाउनलोड फोल्डर में अगर देखेंगे तो यहाँ देखिए टर्बो सी ये इस प्रकार ऐसे डबल क्लिक करना है। इसको डबल क्लिक करने के बाद फिर फोल्डर को ओपन करना और यहाँ जाएंगे तो देखिए यहाँ आपको सेटअप दिखेगा। सेटअप को आपको डबल क्लिक करना। जैसे आप डबल क्लिक करोगे तो देखिए प्रिपेयर प्रिपेयर होने लगा है इंस्टॉल के लिए। अब ये इंस्टॉल होने के लिए देखिए यहाँ पे आपको स्टेप्स आएगी नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, और जैसे ही आप फिनिश कर दोगे तो फिनिश करने के बाद आपको जो है जो इस प्रकार का विंडो, जैसे मैं यहाँ दिखाता हूँ आपको ओपन करके, हमारे पास देखिए पहले से इंस्टॉल है, इसको क्लिक करें तो यहाँ पे देखिए यहाँ ये देखिए इस प्रकार की विंडो आएगी और इस प्रकार की विंडो आएगी तो आपको करना क्या है, start turbo C plus plus करना है। इस प्रकार start turbo C plus plus करोगे तो आपको देखिए ये जो है यहाँ पे स्क्रीन पे ये विंडो है स्टार्ट हो चुकी है और हम यहाँ पे फाइल मेनू में जाकर न्यू कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ये देखिए न्यू बना सकते हैं इस प्रकार। और न्यू बनाने के बाद जो है इसको हम जो है पहले तो इसको फाइल मेनू में जाएँ और इसको सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए आप लोकेशन देख सकते हैं। आप सेव करते समय आपको विशेष रूप से ध्यान देना, देखिए जब हम Turbo C++ में यहाँ पे सेव करते हैं तो यहाँ पे इसका extension by default dot C P P आता है, यानी कि देखिए C Language का एक्सटेंशन डॉट सी होता है परंतु इसका एक्सटेंशन डॉट सी पी पी आता है, तो सी पी पी में भी ये रन हो जाएगा और डॉट सी में भी रन हो जाएगा। तो हम इसका नाम बदल देते हैं यहाँ पे, देखिए यहाँ पे हम कर देते हैं डेमो कर देते हैं, ठीक है। इसका नाम क्या कर देते हैं, डेमो डॉट सी पी पी। अब ये कहाँ सेव है, बिन में सेव है, तो हम नॉर्मली ऐसे सेव कर देते हैं और कोडिंग करके देख लेते हैं। कोडिंग करने के लिए मैं आप नॉर्मली कोडिंग दिखाता हूँ। हैज़ का चिन्ह लगाते हैं और यहाँ लिखते हैं इंक्लूड। ये सारी चीज़ मैं आपको समझाने वाला हूँ, आप बिल्कुल भी इसको लोड ना लें। H T D I O dot यहाँ पे एच लगाते हैं और ये अब ये लगे क्या है, ये लेस देन है और ये ग्रेटर देन है, ये दोनों साइड बाय साइड जो लगे हैं एच टी डी आई ओ मतलब स्टैंडर्ड आउटपुट जो डायरेक्टरी हो, मतलब हेडर फाइल होती है, डॉट एच लगा मतलब हेडर फाइल है, और इंक्लूड एक कीवर्ड है जो लाने का काम करता है। हैज़ इंक्लूड क्या है, इस हेडर फाइल को प्रोग्राम में लाने का काम करता है। अभी होती क्या है, सारी चीज़ मैं विस्तार से बताऊंगा, अभी आपको बिल्कुल भी लोड नहीं लेना है, सिर्फ मैं लिख कर बता रहा हूँ कि प्रोग्राम कैसे रन करते हैं। यहाँ पे लिखते हैं कौन आई ओ डॉट एच, कौन मतलब कंसोल इनपुट आउटपुट, ठीक है। उसके बाद हम लिखते हैं वॉइड मेन, ये मेन प्रोग्राम होता है। उसके बाद हम यहाँ पे दो करली ब्रैकेट ऐसे लगाकर एंटर कर देते हैं और यहाँ हम लिखते हैं एक प्रकार से अगर लिखें तो यहाँ नॉर्मली हम प्रिंट करा देते हैं, ठीक है। चलिए मैं इंट लेता हूँ, इंट में हम ले लेते हैं, यहाँ इंट करके ए ले लेते हैं, इंट करके ए, ये वेरिएबल है और वेरिएबल को हमने दे दी है यहाँ पे ट्वेंटी दे दो डायरेक्ट। उसके बाद हम जो है C L R S C R लिखते हैं, मतलब ये क्लियर स्क्रीन के लिए रहता है, ठीक है। उसके बाद हम प्रिंट एफ, प्रिंट एफ एक आउटपुट के लिए रहता है, ठीक है। तो हम लिखते हैं वैल्यू ऑफ ए और यहाँ लिखे हमने वैल्यू ऑफ ए और ये लगा है इस प्रकार कॉलन और यहाँ लगाते हैं मॉड्यूल डी। इस सब भी मैं समझाने वाला हूँ आपको। और कॉमा लगा के हमने ए को प्रिंट कर दिए, ब्रैकेट लगाए, एंटर करे। उसके बाद हम लगा देते हैं get C H. Get C H जो होता है किसके लिए होता है, जब हम आउटपुट के बाद यहाँ वापस आना चाहते हैं तो उसके लिए होता है, ठीक है। इसको हम सेव कर देते हैं और कंपाइल के लिए, कंपाइल के लिए देखिए यहाँ कंपाइल मेनू दिया है, कंपाइल यहाँ पर जाकर कर सकते हैं आप। देखिए इसकी शॉर्टकट की आल्ट प्लस एफ नाइन है और रन में जाओगे तो यहाँ पे कंट्रोल प्लस एफ नाइन है। तो या तो आप इसमें जाकर क्लिक कर सकते हैं या फिर अल्टर के साथ एफ नाइन दबाओगे तो ये देखिए सक्सेस हो चुका है और कंट्रोल के साथ एफ नाइन दबाओगे तो ये रन हो गया है। देखिए वैल्यू ऑफ ए और ये ट्वेंटी दिख रहा है। तो ये तो बात हुई टर्बो सी की, Turbo C++ की। हम इसको सेव कर सकते हैं और सेव करने के बाद इसको क्विट भी कर सकते हैं। क्विट करने के लिए देखिए अल्ट प्लस एक्स दिया है, तो ऐसे क्लिक करूंगा मैं तो ये बंद हो जाएगी और यहाँ से इसको भी मैं बंद कर देता हूँ, यानी कि जो सी है देखिए इस प्रकार आएगा, तो ये हमने देख लिए यहाँ पे, इस प्रकार हमने कोडिंग करना भी देख ली है, ठीक है, Turbo C++ में। तो ये, ये आप समझ गए ये सारी चीज़ क्या होती है। सिस्टम रिक्वायरमेंट भी हमने देख लिए। अब बात करते हैं दूसरी आईडी की जिसको बोला जाता है Dev C plus plus. Dev C plus plus के भी आपको गूगल में जाना पड़ेगा, गूगल में जाकर लिखना पड़ेगा Dev C plus plus download. तो देखिए यहाँ पे पहला जो आएगा सोर्स फोर्स डॉट नेट, इस पर आपको क्लिक करना है और इस प्रकार आएगा। चलिए मैं दिखा भी देता हूँ, गूगल क्रोम में चलते हैं और गूगल क्रोम में जाने के बाद मैं यहाँ पे ले जाता हूँ आपको कहाँ, गूगल में, और यहाँ लिखते हैं Dev C plus plus download. इस प्रकार आप Dev C plus plus download लिखेंगे तो आपको पहली लिंक मिलेगी सोर्स फोर्ज डॉट नेट। इस प्रकार क्लिक करेंगे इसमें तो यहाँ पे आपको देखिए क्या दिख रहा है, Dev C plus plus और डाउनलोड। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो डाउनलोड नीचे स्टार्ट हो जाएगा और स्टार्ट होने के बाद देखिए इस प्रकार आपको दिखेगा डाउनलोड फोल्डर में। डाउनलोड फोल्डर में जाओगे तो इस प्रकार, और उसको डबल क्लिक करके आप नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर सकते हो। सिर्फ इंस्टॉल करना है, कुछ नहीं करना है। और जब आप इसको इंस्टॉल करोगे तो आपके डेस्कटॉप में एक आइकॉन बन जाएगा और देखिए ये Dev C plus plus के नाम से बन गया और इसको हम ओपन कर सकते हैं इस प्रकार, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कोडिंग कैसे लिखना है, फाइल मेनू में जाना है, न्यू करना है और यहाँ न्यू करने के बाद सोर्स फाइल करना है। प्रोजेक्ट बनाएंगे तो प्रोजेक्ट बना सकते हैं। अभी ये फाइल अनटाइटल्ड वन के नाम से आ रही है तो हम इसको फाइल मेनू में जाकर सेव एज कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ सेव एज करेंगे तो देखिए सेव जैसे ही करोगे आप, ये डेमो कर दी हमने। अब डेमो करें तो देखिए टाइप में नीचे दिख रहा है, टाइप में आपको यहाँ दिख रहा है सी फाइल करना है, C++ की करना है, तो आपकी मर्जी, C++ करना है वो भी कर सकते हैं, परंतु हम कोशिश करेंगे सी की करें क्योंकि C Language हम पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे टाइप में आप सी करोगे तो यहाँ पे डेमो और ये सेव कर दिए, देखिए डेमो डॉट सी यहाँ पे आ गया। अब हम यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको, तो यहाँ पे क्या लिखते हैं, यहाँ पे हम वही चीज़ें लिखते हैं, इंक्लूड, इंक्लूड लिखते हैं S T D I O dot H, यहाँ लिखे हमने S T D I O dot H, और उसके बाद हम लिखते हैं void main. Void main main function होता है जो प्रोग्राम का द्वार जिसे हम बोलते हैं। उसके बाद देखिए इस प्रकार हमने करली ब्रैकेट लगाए और यहाँ पे वही चीज़ लिखे इंट ए और यहाँ लिख दिया ट्वेंटी। उसके बाद हमने अब देखिए यहाँ C L R S C R नहीं लगेगा, मैंने बताया था वहाँ पे आपको दो हेडर फाइल लाना होता था, कौन आई डॉट एच लाना पड़ता था क्योंकि वहाँ कंसोल में हम रन करते हैं। यहाँ पे एक I D क्या है, ये, ये I D fourth generation type की, तो यहाँ पे आपको जो है कंसोल इनपुट आउटपुट वाला नहीं लगेगा, और जब कंसोल इनपुट आउटपुट नहीं लगेगा तो क्लियर स्क्रीन वाला जो C L R S C R आता है वो भी नहीं लगेगा। तो सिर्फ क्या लगेगा, प्रिंट एफ लगेगा, प्रिंट एफ लगेगा, value of A, value of A लिखे हमने और कॉलन लगाए, कॉलन लगाने के बाद मॉड्यूल डी लगाए और उसके बाद कॉमा लगा के ए को प्रिंट कर दिए। और ए को जब प्रिंट करे तो बस हो गया काम हमारा। नीचे गेट सी एच भी नहीं लगाना आपको, मतलब देखिए यहाँ पे आपको कितनी सारी चीज़ बच गई। और आपको फाइल मेनू, सॉरी यहाँ एग्जीक्यूट मेनू में जाना है और देखिए कंपाइल रन और एक लिखा है कंपाइल एंड रन, तो एफ इलेवन जो होता है उसको आप क्लिक कर सकते हैं या फिर इस ऑप्शन में जाओगे तो ऐसे आप क्लिक कर सकते हैं। तो जब आप ऐसे रन करोगे देखिए वैल्यू ऑफ ए ट्वेंटी आ गई, ठीक है। तो ये हुआ है देखिए चेंजेस थोड़ा सा, कहीं कहीं आपने ये भी देखा होगा, ठीक है, इंट भी लिखते हैं तो इंट रिटर्न वैल्यू देते हैं। जब हम इंट लगाएंगे मेन तो यहाँ पे रिटर्न देना पड़ता है और रिटर्न यहाँ पे जीरो ऐसे देना होगा, ठीक है। तो ये भी रन करेगा, ऐसा दिक्कत नहीं है कि ये रन नहीं करेगा, ठीक है। तो ये जो है हम यहाँ पे रिटर्न, एक मिनट, रिटर्न की स्पेलिंग गलत है, ठीक है। अब देखिए इसको मैं रन करता हूँ, ये देखिए वैल्यू ऑफ ए ट्वेंटी आ गया। मतलब आप इंट जो है, इंट एक डेटा टाइप है और वॉइड भी क्या है, एक डेटा टाइप। मतलब हमको पता है कि रिटर्न क्या आना है मेन फंक्शन में, तो हम इंट लगा सकते हैं, इंट आना है तो। और अगर हमको नहीं पता है क्या आना है तो हम वॉइड लगा सकते हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि हम वॉइड ही लगाएं, इंट वाले भी हम रन कर सकते हैं और वॉइड वाले भी रन कर सकते हैं। तो हम इतना देखिए, हम जो है ज़्यादा मतलब जैसे अगर फंक्शन बना रहे हैं हम तो फंक्शन में हम इंट लगा सकते हैं, उसके टाइप के अकॉर्डिंग यहाँ पर रिटर्न टाइप देते हैं। तो ये जो है रिटर्न टाइप होता है, रिटर्न टाइप क्या लेना है, तो हमको रिटर्न टाइप जो है ऐसा पता नहीं है तो इसलिए हमने वॉइड लगा दिए। और जब रिटर्न टाइप नहीं पता तो रिटर्न लगाने की ज़रूरत भी नहीं है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया कि हमने जो आईडी है, आईडी कैसे इंस्टॉल करें, ठीक है। देखिए आईडी कैसे इंस्टॉल करें, उसमें प्रोग्राम कैसे बनाएं, रन कैसे करें, रन करना है एफ इलेवन से या फिर कंपाइल एंड रन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ प्रोग्राम के बेसिक स्ट्रक्चर की। तो हमने एक प्रोग्राम बनाकर देखें नॉर्मल सा, तो उसके बेसिक स्ट्रक्चर को जान लेते हैं क्या क्या चीज़ें रहती है। देखिए यहाँ कुछ छः पार्ट में बांटा गया है। डॉक्यूमेंटेशन यानी डॉक्यूमेंटेशन सेक्शन होता है, फिर प्री प्रोसेसर स्टेटमेंट यानी लिंक सेक्शन होता है, फिर डेफिनेशन सेक्शन होता है, ग्लोबल डिक्लेरेशन सेक्शन होता है, main function section, user define function, sub program, ये सारी चीज़ होती है एक नॉर्मल से प्रोग्राम में। तो इनमें से कुछ चीज़ें जब हमने अभी बनाए हैं तो इनमें से कुछ चीज़ें नहीं थी। क्यों नहीं थी? क्योंकि हमने पूरा एडवांस प्रोग्राम नहीं बनाया, हमने एक छोटा सा एक डेमो बनाए थे प्रोग्राम का, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करूं डॉक्यूमेंटेशन सेक्शन की, तो डॉक्यूमेंटेशन सेक्शन का मतलब होता है ऐसे ऐसा पार्ट जो कमेंट में लिखा जाता है और सिर्फ यूज़र के समझने के लिए होता है, उसे हम बोलते हैं डॉक्यूमेंटेशन सेक्शन। मतलब ये जो ब्राउज़र है या मतलब सॉरी यहाँ कंपाइलर है, इसको इग्नोर कर देता है, रन कर रन नहीं करेगा। तो इसमें नॉर्मली क्या रहता है, फाइल का नाम रह सकता है, ऑथर का नाम रह सकता है, प्रोग्राम में क्या किया गया वो नाम रह सकता है। मतलब एक नॉर्मली कोई अदर व्यक्ति, कोई अदर डेवलपर इसको देखने आए प्रोग्राम को, तो वो आसानी से समझ सके कि प्रोग्राम में क्या लिखा गया है। तो उसके लिए यहाँ पे हम जो है डॉक्यूमेंटेशन जो सेक्शन है उसकी ज़रूरत हमको यहाँ पे पड़ती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये आपकी ज़रूरत के अकॉर्डिंग, मतलब आपको अगर लगता है कि डॉक्यूमेंटेशन लगना है, रखना है तो रख सकते हैं, नहीं रखना है तो ऐसा कोई पाबंदी नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन सेक्शन ऊपर लिखा जाता है। फिर दूसरा लिखा जाता है प्री प्रोसेसर स्टेटमेंट और लिंक सेक्शन। प्री प्रोसेसर का मतलब जहाँ पे हेडर फाइल लिखी जाती है, जैसे हमने S T D I O dot H लिखे थे, इंक्लूड कॉन आई ओ डॉट एच लिखे थे, तो ये जो है प्री डिफाइंड हैश का चिन्ह इंक्लूड आपको लगाना है और जो ब्रैकेट लगेगा कौन से लेस देन और ग्रेटर देन, बीच में लिखना है हेडर फाइल का नाम, हेडर फाइल का नाम विथ एक्सटेंशन यानी कि डॉट एच, एच मतलब हेडर फाइल, फाइल का नाम एच टी डी यानी स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट। दूसरी हेडर फाइल हमने काम किए थे con I O dot H, console input output. और तीसरी हेडर फाइल हम स्ट्रिंग अगर यूज़ कर रहे हैं तो स्ट्रिंग डॉट एच लगा सकते हैं। मैथ्स के कोई फंक्शन या फिर मैथ्स से रिलेटेड कुछ चीज़ें यूज़ कर रहे हैं तो मैथ्स डॉट एच। अब हेडर फाइल को उसी अनुसार आप समझ सकते हैं जिस अनुसार आप जब अपना इंटरव्यू देने जाते हैं तो आप अपनी डॉक्यूमेंट की फाइल लेकर जाते हैं, जो भी आपके डिग्री वगैरह, डिग्री डॉक्यूमेंट, डिप्लोमा जो भी है, तो डिग्री डॉक्यूमेंट डिप्लोमा क्या बताते हैं, आपके अंदर जो फीचर्स है वो बताते हैं कि आपके अंदर क्या एक्सपीरियंस है, आपने क्या एजुकेशन किया है, आपके पास क्या डिप्लोमा है। तो उसी प्रकार प्रोग्राम में क्या लिखा जाना है, उसकी फीचर्स या उसकी विशेषताएं कहाँ पे होती है, हेडर फाइल में। और हेडर फाइल को कहाँ लिखा जाता है, प्री प्रोसेसर स्टेटमेंट के रूप में ऊपर लिखा जाता है। इसके अलावा लिंक सेक्शन भी इसको बोला जाता है, ठीक है। फिर होता है डेफिनेशन सेक्शन। डेफिनेशन सेक्शन में हम कुछ नॉर्मली पहले से डिफाइन कर देते हैं, जैसे पाई की वैल्यू हम देखिए यहाँ डिफाइन के तौर पर कांस्टेंट बोल सकते हैं एक तरह का तरीके से। कांस्टेंट को हम डिफाइन के तौर पर भी ले सकते हैं, मैक्रो डिफाइन करना है या फिर पहले से कोई सिंबल जैसे कि पी आई की वैल्यू हमने थ्री पॉइंट वन फोर ले ली, तो डिफाइन कीवर्ड के तौर पर हम जो है डेफिनेशन सेक्शन में इसको डिफाइन कर सकते हैं। इसके अलावा ग्लोबल और डिक्लेरेशन सेक्शन, यहाँ पर ग्लोबल वेरिएबल होते हैं, जैसे कि आप उदाहरण देखिए, देखिए जब हम मेन फंक्शन लेते हैं तो मेन फंक्शन मतलब एक फंक्शन, फंक्शन के अंदर जो भी चीज़ लिखी जाती है वो प्राइवेट, यानी कि इस फंक्शन के बाहर हम यूज़ नहीं कर सकते। परंतु हम मेन फंक्शन के ऊपर कुछ चीज़ें ले लेते हैं, जैसे इंट एन है, इंट एरिया जो फंक्शन लिए हमने, तो ये जो है वॉइड मेन के ऊपर जो लिखी जाएगी उनको हम बोलेंगे ग्लोबल वेरिएबल या ग्लोबल फंक्शन, यानी कि ग्लोबल सेक्शन इसको बोला जाता है, ठीक है। तो ये डिक्लेरेशन होता है ग्लोबल का, ठीक है। उसके बाद हम बात करें यहाँ पे main function declaration, main function जो सेक्शन होता है, जैसे मेन फंक्शन की अगर बात करें तो देखिए वॉइड मेन के अंतर्गत जो भी लिख रहे हैं आप, करली ब्रैकेट को शुरू करते हैं और करली ब्रैकेट को एंड करते हैं। करली ब्रैकेट मतलब वो बीच वाला जो ब्रैकेट होता है, एक होता है स्क्वायर ब्रैकेट, बड़ा वाला ब्रैकेट जिसे बोलते हैं, एक होता है छोटा ब्रैकेट, और बीच में जो रहता है वो करली ब्रैकेट, ठीक है, मंजिला ब्रैकेट जिसे बोलते हैं। तो यहाँ एंड करके हमने ले लिए, ठीक है। तो डिक्लेरेशन पार्ट इसको बोलेंगे और इसको हमने रन भी करा दिया यानी एग्जीक्यूशन पार्ट, ठीक है। तो मेन फंक्शन के अंतर्गत जो सेक्शन है वो कहलाता है। फिर होता है यूजर डिफाइंड फंक्शन। तो यूजर डिफाइंड फंक्शन और सब प्रोग्राम कहाँ आते हैं, मेन फंक्शन के बाहर आते हैं। जब हमको कोई फंक्शन बनाना जैसे सम, तो हमने पैरामीटर्स भी ले लिए, उसके अंदर कुछ डिफाइन भी कर दिए, रिटर्न भी कर दिए, तो ये जो होता है user defined function, user defined section होता है, ठीक है। यूजर डिफाइंड फंक्शन या यूजर डिफाइंड सब प्रोग्राम सेक्शन होता है। तो ये तो बात हो गया प्रोग्राम के कुछ बेसिक जो स्ट्रक्चर होते हैं वो हमने देखे। अब उस प्रोग्राम को जान लेते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स जो होता है, मतलब देखिए यहाँ हेडर फाइल्स हम देख सकते हैं, डायरेक्टिव्स बोलते हैं प्री प्रोसेसर, जिसके अंतर्गत हेडर फाइल को लाया जाता है। मेन फंक्शन डिक्लेरेशन वाला सेक्शन ये आपको दिख रहा है, बेसिक एग्जांपल है। इस प्रकार से भी हम जो है देखिए वैल्यू एंटर कर सकते हैं और यहाँ पे हम सारी चीज़ आगे बनाना देखेंगे एक एक करके, ठीक है। तो बिल्कुल भी आपको लोड नहीं लेना है, आप सिर्फ पहले आईडी को कॉन्फ़िगर करके एक डेमो बनाकर देख सकते हैं। डेमो नहीं भी बनाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं सारी चीज़ आपको बनवाऊंगा आगे चलकर, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी लोड नहीं लेना है, एक एक करके सारी चीज़ें हम यहाँ पे क्लियर करेंगे। हम हाँ, जैसे कि मैंने बताया ना शुरू से, यानी बिगिनर लेवल से हाई लेवल तक हम चलेंगे, तो आपको C Language के बारे में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक।
तो ये तो थी आईडी के बारे में, हमने बेसिक रूप से डेमो बनाकर देखा आईडी इंस्टॉल कैसे करते हैं, क्या होती है आईडी, वो सारी चीज़ें जाने। इसके बाद अब जो है हम फाइनली यहाँ पे प्रोग्राम बनाना देखेंगे। मतलब हमारा पैटर्न क्या चलता है आपको पता होगा। हमारा पैटर्न पहले थ्योरी में कॉन्सेप्ट क्लियर कराता हूँ, उसके बाद मैं उसके जो है प्रोग्राम आपको क्लियर कराऊंगा। तो इसी पैटर्न में हम चलेंगे तो आपके सारे जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होते जाएंगे, डाउट किसी भी प्रकार का नहीं रहने वाला है।